दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, अगर आपको ये लगता है कि हमारा जो दुश्मन बाहरी है कोई, जैसे कि पाकिस्तान है या चीन है या और कोई दूसरा देश है, तो वो तो है, उनका तो हम समझ सकते हैं कि वो हमारे दुश्मन हैं, वो हमारी प्रोग्रेस नहीं देखना चाहते, हमारी जमीन को हड़पना चाहते हैं, हमारे ऊपर अपना राज स्थापित करना चाहते हैं। लेकिन जो भारत में देश के दुश्मन बैठे हुए हैं, उनके बारे में जब मैं सोचता हूं तो मुझे समझ में आता है कि हमारा देश हजारों साल गुलाम क्यों रहा और आज भी ऐसे दुश्मनों की कमी नहीं है। उन दुश्मनों में आज की डेट में आप देख सकते हैं कि कुछ पत्रकार हैं जिनको भारत की प्रगति फूटी आंखों नहीं चुभाती है। उनको सिर्फ यही लगता है कि किसी तरीके से उनकी प्यारी प्यारी कांग्रेस दोबारा से सत्ता में आ जाए और फिर वो अपना धंधा शुरू कर दें, कमाई का धंधा जिन उनका चलता था। रवीश कुमार, पुण्य प्रसून वाजपेयी, अजीत अंजुम, अभिसार शर्मा, आरफा खानम शेरवानी, बरखा दत्त और पता नहीं कितने, इनकी पूरी एक लाइन लगी हुई है। राहुल देव, उर्मिलेश, क्या गिनाऊं मैं उनको, एक वो दीपक शर्मा है, फिर वो वानखेड़े है, पता नहीं कितने लोग हैं। ये पत्रकारों की बातें कर रहा हूं। इसके अलावा कुछ यूट्यूबर हैं जो रहते तो बाहर हैं, रहते तो विदेश में हैं, लेकिन उनके मन में इतना जहर घुसा हुआ है हिंदुओं के प्रति और भारत के प्रति कि वो हमेशा कुछ ना कुछ खुराफात करते रहते हैं। और आजकल के मतलब टाइम तो ये है कि दो हज़ार, 2014 के बाद इन लोगों का ये सोशल मीडिया में इतना ज्यादा वर्चस्व हो गया है कि करोड़ करोड़ सब्सक्राइबर लेके बैठे हैं और कुछ भी बकवास करते रहते हैं। आप समझ रहे होंगे मैं किसके बारे में बात करना चाहता हूं। वो एक 29 साल का छोकरा है जो जर्मनी में बैठा हुआ है, जिसका नाम Dhruv Rathee है। पहले वो ट्विटर में मोदी के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, आरएसएस के खिलाफ दुनिया भर की बकवास करता रहता था। बाद में उसने फिर एक यूट्यूब का चैनल बनाया, उसमें भर भर करके, मतलब पानी पी पी करके मोदी को गाली देना, बीजेपी को गाली देना, आरएसएस को गाली देना और उस चक्कर में भारत को भी गाली देना शुरू करना था। चार दिन पहले उसने एक वीडियो बनाया है उसमें वो बोल रहा है कि India is going toward dictatorship. तीस मिनट का वो वीडियो है। मैं नहीं चाहता कि आप लोग उसको देखें, क्योंकि उसके लॉजिक मतलब पहली बात तो यह है कि उनतीस साल का जो छोकरा है उसके अंदर कितनी मैच्योरिटी होगी, वैसे भी वो इंजीनियर है बाय प्रोफेशन, तो मुझे लगता है उसको कोई स्क्रिप्ट लिख के देता है और पूरा पूरा एक वीडियो बना के देता है और वो उसको पढ़ देता है। आप देखिएगा कभी उसके वीडियो को, वो पढ़ रहा होता है, तो कोई वीडियो बना के देता है और उसको पढ़ने के लिए और उसको प्रसारित करने के लिए उसको कुछ पैसे मिलते होंगे। तो इसी Dhruv Rathee ने 2018 में एक ट्वीट एक ट्वीट मारा था। वो ट्वीट जो था वो बीजेपी IT cell के खिलाफ था। भारतीय जनता पार्टी की जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेल है उसके खिलाफ था, और उसको दिल्ली के चीफ मिनिस्टर Arvind Kejriwal ने रिट्वीट कर दिया। अब आप समझ सकते हैं कि Dhruv Rathee का, जो बेसिकली हरियाणा से है, और Arvind Kejriwal भी बेसिकली तो हरियाणा से हैं, तो क्या इनका संबंध हो सकता है वो आप समझ सकते हैं। तो Arvind Kejriwal ने रिट्वीट कर दिया, तो बीजेपी IT cell ने उसका मजिस्ट्रेट कोर्ट में डिफेमेशन का सूट डाल दिया Arvind Kejriwal के खिलाफ। वहाँ पर वो सूट जो है वो हो गया, डिफेमेशन एस्टेब्लिश हो गया। तो उसके खिलाफ Arvind Kejriwal ने दिल्ली हाई कोर्ट में अपील किया। दिल्ली हाई कोर्ट में भी वो जो डिफेमेशन है वो बरकरार रहा। उसके बाद में Arvind Kejriwal सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट में कल जब सुनवाई हो रही थी तो Arvind Kejriwal के वकील सीनियर काउंसिल अभिषेक मान सिंघवी ने सुप्रीम कोर्ट को बोला कि मैं इस रिट्वीट करने की गलती मानता हूँ और इसके लिए मैं माफी माँगता हूँ। अब वहाँ पर जो अपोजिट पार्टी थी उनका वकील वहाँ पर था, लेकिन जो आ, आ, जिसने वो पिटीशन रिस्पोंडेंट था वो नहीं था। तो जब कोर्ट ने उनसे पूछा तो उन्होंने बोला कि हम अपने क्लाइंट से पूछ करके बताएँगे। अब इस केस की अगली तारीख जो है वो 11 मार्च को रखी गई है। सवाल यह उठता है कि Arvind Kejriwal ने सुप्रीम कोर्ट में माफी क्यों मांगी?
अगर सुप्रीम कोर्ट में ये माफ़ी नहीं माँगता तो सुप्रीम कोर्ट इसको सीधा सजा दे देता था, अरेस्ट हो जाता था ये। तो इसने अपने आप को गिरफ़्तार होने से बचाने के लिए ये नाटक रचा। और ये पहली बार नहीं माफ़ी मांग रहा है, इससे पहले पता नहीं कितनी बार इसने माफ़ी मांगी है। अरुण जेटली के खिलाफ इसने कुछ बोला था, अरुण जेटली ने इसको कोर्ट में खींचा, वहाँ पर इसने माफ़ी मांगी। नितिन गडकरी के खिलाफ इसने कुछ बोला था, वो कोर्ट में खींचा गया था, वहाँ पर माफ़ी मांगी। इसके अलावा कपिल सिब्बल के खिलाफ इसने कुछ बोला था, वहाँ पर उसने माफ़ी मांगी। कपिल सिब्बल के लड़के के खिलाफ इसने कुछ बोला था, उसमें कुछ माफ़ी मांगी गई। और पता नहीं कितने ऐसे लोग हैं जिनके खिलाफ इसने बोला और सब जगह माफ़ी माँगता रहा। मुझे तो समझ में नहीं आता कि अरुण जेटली और नितिन गडकरी जैसे बीजेपी के धुरंधर नेता लोग हैं, उन्होंने इसको माफ़ी दी क्यों? अगर वो माफ़ी नहीं देते और जेल चला जाता तो इसका पॉलिटिकल करियर खत्म हो जाता और आज की डेट में देश को इसको झेलना नहीं पड़ता था। अब सवाल ये उठता है कि ये आदमी, क्या बताऊँ मैं, अन्ना हजारे को तो मुझे मतलब इतना कोसने का मन करता है कि उसने ऐसे आदमी को आगे बढ़ा दिया। अन्ना हजारे कंधे पर ये चढ़ करके और दिल्ली का राजा बन के बैठा और उसके बाद में ये दुनिया भर की खुराफात करता है। आज इसको 26 तारीख को इसको ईडी के सामने जाना था पेश होने के लिए, ईडी का सम्मन पे, ईडी का सातवां सम्मन था, ये वहाँ पर नहीं गया। उसने बोला कि ईडी ने अपने आप रोज राउज एवेन्यू कोर्ट में एक केस डाल के रखा है, जब तक उसका फैसला नहीं आ जाएगा तब तक मैं आपके पास में नहीं आऊँगा। पता नहीं क्या करना चाहता है ये, किस तरीके से इनकम टैक्स में काम किया था, मुझे समझ में नहीं आता है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आप लोग Dhruv Rathee, Arvind Kejriwal ऐसे लोगों से थोड़ा दूर रहें तो अच्छा है और देश की प्रगति में अपना योगदान दें। आप लोग अगर Dhruv Rathee के चैनल को देख रहे होंगे, Dhruv Rathee को सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आप उसको अनसब्सक्राइब कर लीजिए। वो लड़का बिल्कुल भी मैच्योर नहीं है और मुझे पक्का विश्वास है कि उसको एक स्क्रिप्ट लिख के लिख के दी जाती है, पूरा का पूरा मटेरियल दिया जाता है और उसके बाद में फिर वो आदमी जर्मनी में बैठ करके हिंदुस्तान की गवर्नमेंट, हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज, हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर के ऊपर अटैक करता है। क्योंकि जर्मनी में है, उसका कुछ तो हो नहीं सकता। अगर तू जर्मनी में है तो हिंदुस्तान के बारे में इतना इंटरेस्ट क्यों रखता है तू?
भारत सरकार को इस बारे में ध्यान देना चाहिए। Dhruv Rathee जैसे कुत्तों को, कमीनों को और जयचंदों को या विभीषणों को हमें बढ़ावा नहीं देना है। इनको जितना बाइकॉट कर, कर सकना है उतना कर सके तो अच्छा रहेगा। तो ये रही आज का वीडियो मेरा। आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेंबरशिप के लिए ज्वाइन कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और इशू के साथ। तब तक नमस्कार।